मोदी के बाद इस देश में कोई है जूट बोलने वाला वो किसी आ रहे दोनों बीटी में वो इसको गाली देगा वो इसको गाली देगा दोनों अंदर बाई-बाई है क्यों अभी जो एससी कभी जो पेपर लीक हुआ तेलनार प्रदेश शिवा कॉंग्रेस का अदेख्ष शिवसेन रेड़ी यनेश युए का अदेख्ष प्रदेश अदेख्ष वेंकट बलमुर तमाम उनके साथ ही लोग आज भी जेल में हैं वो लोग ने तो इस लोग अवाज उटाने का काम किया लाको जो स्टूडेंट से जो एक्जाम लिखा है पेपर लिखे किस तरीके के आप लोग ने जो दिल से सच्चे दिन बर रात मेनत करके जो पढ़ाई किया उनके माबाप ने वो लोग ने तैयारी किया कई न कई रैंक बनने आने क कि एजूकेशन को लेकर जो लोग पढ़ाई किया सिंसरली उन लोगों के साथ इन लोग ने क्या किया उसको लेकर प्रोटेस्ट करेगा उसको अंदर डालने का काम करेगा तो इसके पीचे कोन है मैंने क्यो बाई-बाई बोल रहा हूं जो इनका संजई बंडी संजई Member of Parliament है BGP का प्रदेश अध्यक्षेशायद हाँ ये लोग इनका काम क्या है ये खुद पेपर लिक में इन्वाल होता है तो तेलंगाना का आने वाले दिन का क्या स्थिती हो सकता है कोई सोचा है क्या हाँ ये इसलिए इन लोग نے इस तरीके का मिंस इस पूरा तेलंगाना में इनका जो दोनों का अपस का जो बाई-बाई का रििस्ते के जिसे कई ना कई तेलंगाना को पशीश साल फीछे लेखे जाने का काम इन लोग nouvelles और इनका जो जो इनका चीज है यह पहली नहीं है और इन लोग ने एजुकेशन के लिए इनने कितना इन लोग ने 9% मातर शायद एजुकेशन का है इनका जो बजेट इन लोग ने दो दिया है वो सारी चीज में कही न कही तेलागाना युवा और चात्र के विरोध में जो इन लोग का सारे काम चल रहा है अभी मोदी जी भी आ रहा है मैं मोदी जी को भी मैं पूछना चाहता हूँ मोदी जी आप कुछ भी बाशन देने के पहले जो बंडी संजे जो पेपर लीक में आपका बीजेपी का अध्यक्ष इन्वा ले आप उसके बारे में पहले बात करो ये किसका संसकार है बीजेपी का ये नरेंद्र मोदी का आदेश से कर रहा है स्मिती इरानी का आदेश से कर रहा है ये पहले बताना चाहिए ये तलंगाना वासी को और साथ साथ में जेपीसी कमिटी जाइन पार्लिमेंटरी कमिटी कब बिटाएगा उसके बारे में बात करना आपको इस देश का लोगतंत्र को डिस्क्वालिफाई करने का काम किया है रावुल गांदी जी फेबरवरी साथ तारिक क्वेशन पूचता है पार्लिमेंट में अले भैसाब कितने बार अडानी का हवाई जाज में कितने बार गए कितने कंट्री पे लेकी गया उसको कितने लाब मिला है उसमें ESBI का पैसा है LAC का पैसा है और प्रावडेट फंड का पी अफ का पैसा है क्या बताना चाहिए तुरंथ जो रावुल जी के उपर एक डेफोमेशन केस था फुराना जो करनाटा कोलार में जब चुनाओ के समय में बोला था वो केस के उपर स्टे था तुरंथ स्टे वेकेंट हो जाता है वेकेंट होने के बाद तुरंथ शाट डुएट मिल जाते है जड़ चेंज हो जाते है और उसके बाद जड़्जमेंट हो जाते है 24 आवर्स के अंदर जो डिस्कोलिफाई करने का काम किया है रावुल जी का सदे सत्वा डिस्कॉलिफाई नहीं हुआ इस देश का लोगतंत्र को डिमोक्रिसी को डिस्कॉलिफाई करने का काम नरेंद्र मोदी सरकार ये एक विट्टी को बचाने के लिए ये बात मेरा नहीं है अब नियर टाइम्स इस फ्रेंट पेज में सारी दुनिया का अकबार में इसको लेके चपा है रोज चप रहा है उनके वहाँ का लेडर भी बोल रहा है इस देश में तानाशाई सरकार चल रहा है इस देश का प्रचान क्या है इस देश का आत्मा क्या है लोगतंत्रे दुनिया का सबसे फड़ा डिमोक्रिटिक कंट्री करके जाना जाता है उस कंट्री में इस तरीके का इन लोग का जो वेवार है और नरेंद्र मोदी जी साल में दो करोड का नोकरी का वादा किया था तेलांगाने में कितना नोकरी आपने युवा को दिया है यहां कितने इंवेस्टर आया आपने 500 कंपनी है, 500 कंट्री गूम किया यहां कितने इंवेस्टर्स आया, कितना जॉब क्रेट किया, आपका स्किलिंग इंडिया, स्टैंडिंग इंडिया, स्लीपिंग इंडिया, डिस्टेल इंडिया, वो सारे कुछ नहीं है, यह किलिंग इं के बाशन दे रहता है कोई इंदू कत्रे में नहीं है मुसल्मान कत्रे में नहीं है सिख जैन कत्रे में नहीं है इस देश का भिरोजगार युवा जो अनेम्पॉइड यूद्स है वो लोग कत्रे में हैं उसके बारे में भोलने के लिए ये तयार नहीं है जो भी वादा किया था इन लोग ने पहले अच्छे दिन अच्छे दिन का बाव आपको पता है 400 रुपए का सिलेंडर 1100 हो गया है साल में 2 करोड का नोक्री का वादा किया था नोक्री देने का बात बहुत दूर की बात है 9 साल हो गया 18 करोड नोक्री देने का इनका जान लेवा नोट बंदी नोट ब्यान के समय में कितना नोक्री चीना और गबर सिंग टैक्स के इन लोग ने ले कि आया तब कितने नोक्री चीने और करोना 1 और करोना 2 में Lack of God बगवान को भी दोशी बना दिया इनका mismanagement माने नहीं इन लोग ने करोना में mismanagement किया इनको उसके उपर कोई तयारी नहीं था precaution नहीं है meeting नहीं है all party meeting नहीं कुछ नहीं बगवान के उपर दोशी बना दिया उनकी मंत्री बना यह बात बोला है प्रसमीट में लैक अफ़ गाड तो ये लोग कोई विजिनरी नहीं है टेली विजिन लीडर से और इवेंट मैनेजमेंट कमपनी है हर चीज में एक इवेंट माय करना उसमें प्रचार लेना इस देश को कोई इसको देश का गरीब मजदूर किसी को लेके कोई चिंता नहीं है और ये बात मैं क्लियर एक बहुत मेंशन है सारे पत्रकार से भी मैं रिक्वेस्ट करता हूँ नारेंद्र मोदी आये वो 20,000 करोड जो शेल कमपनी में इन्वेस्ट किसका पैसा है देश वासी को एक बार बताओ आप दोस्ती निभाने का काम कर रहे है एक दोस्त को बचाने के लिए पूरा देश का लोकतंत्र से लेके सारे आपने ऐसी तेसी दज्जी उडाना है देश का समीदान को दज्जी उडाने का काम वो आप लोग ने किया है उसको पहले यहां बताना चाहिए अटलिस्ट हाइदराबाद में शाहिद में सुनने में आया आ रहा है 20,000 साफ क्लियर है इंडनबर्ग रिपोर्ट में आप एक एक रिपोर्ट को आप निकाल के देखेगा उसमें साफ है तो उसको भी एक बार बात करें हम यूथ कॉंग्रेस सिवसेना करें रेड़ी को आप जेल बेज़ देगा वेंकट को जेल बेज़ेगा आज दस लोग को बोल कानून के तोर पर भी लड़ाई लड़ रहा है और यहां यूथ कॉंग्रेस नसुए सबी लोग मिलके तेलंगाना का चात्रों और युवा को बचाने का काम हम करेंगे आप कितने भी डरा है नहीं डरा दो केस्त लगाना है जो आप जेल बेजना है यह कांग्रेस कारे करता है कभी इस चीज के लिए डरेगा नहीं है हम लड़ाई लड़ेंगे तेलंगाना को बचाना है तो आने वाला दिन में यहां कॉंग्रेस सरकार आएगा पूरा तेलंगाना का लोगों को भी समझ में आ गया केस्यार कितने लोगने ड्रामा कर रहा है और बाई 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 ब पूचेगा और कुछ बोलेगा बीजेपी वाले को पूचेगा वो पाकिस्तान बोलेगा यह अमको नहीं चाहिए हमको यहां युवा को यह अंप्रामेंट देने का बात करो पंद्रा लाग का क्या हुआ वो बात करो इस देश के लिए आगे आप लोग क्या करेगा उसके प जोड़ो यात्रा में यहां त्यलंगाना में लाको लोग राउल जी से मिले सबसे जाधा युवा उसमें अन्यम्प्लाइमेंट को लेके बात रखे राउल जी के साथ राउल जी भी तीन-चार वेवन त्रेड़ी जी से लेके तमाम सीनियर लीडर से बात किया आने वाले द सarकार आएगा कुछ अधिकारी लोग उनके पार्टी का प्रवक्ता बनके जो कुछ पुलिस लोग जो भी मंनों को वह किरा रहा हूँ जादा नहीं है यह साल बचाए सरकार बदलेगा तो तब हम भी यह अधिकारी लोग किस तरीके के केस डालना जबर जस्ती लाटी चलाना जो भी कर रहा है उनको भी सबक सिखाने का काम हमरा सत्ता आने के बाद हमने करने का काम करेंगे शहुरे एप्रोथो आशा मेर उन्ड़तो बानेर काठ दे तोरी प्लायूट एवां मेखालोयर पाइन काच दे तोरी ब्लाग बोड ओख्यास डोर पोचेश पोचरेर वारेंटी DCM प्लायूट बांगलाई एक्टाई नाम DCM प्लायूट जोडा मंदीर काच्वा परा जुईलर्स मने बी दाश आण सौन्स जुईलर्स नोतुन रुपे नोतुन शाजे काच्वा पड़ाई एक्स्क्लोसिब अलुंकर डिजाइन और भौर पूर कालेक्षने सम्भार्निये बी दाश आण सौन्स जुईलर्स नोतुन रुपे नोतुन शाजे बालाजी मोबाईल प्लाजा काच्ट पर स्टेशन डोड केजियार बहुत एके बारे गान्थे मोरेर काच्ट पारा उत्तुर चुब्विश पर गुणा मोबाईल फोन जोगा जोग 70037-66329 एबां 85849-17724 बालाजी मोबाईल प्लाजा दे पावेन समसुन, नोक्या, ओपो, वीवो, रेड्मी, रियल्मी एबां रिलाइंस जीओ इतती ब्रेंडिट मोबाईल फोन एछाडा मोबाईल जाबो दियो एक्सेसाडिस Balazi Mobile Plaza, Balazi Mobile Plaza, Balazi Mobile Plaza